दोस्तों, आज का ये वीडियो realme 7 Pro और realme 6 Pro के उन यूज़र्स के लिए है जिन्होंने अपने फ़ोन को Android 11 में अपग्रेड नहीं किया है और उनका यही सवाल आता है हमारे टेलीग्राम चैनल या फिर वीडियो के कमेंट में कि अब realme 6 Pro और 7 Pro को अपडेट कब मिलेगी। तो फाइनली कंफर्मेशन आ चुकी है Realme की तरफ से और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि realme 6 Pro और 7 Pro में अगली अपडेट Android 11 के कब आ रही है और किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में, पूरी डिटेल्स में आपको बताएंगे। चूँकि यहाँ पर बार बार वीडियो बनाने से वीडियो जो है फेक साबित होने लगती है, इसीलिए ये पूरा फाइनल प्रोसेस मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है, पूरी जानकारी दे दी है 6 Pro और 7 Pro के लिए। बाकी छोटी मोटी जानकारी के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कि कब आखिर मिलने वाले हैं Android 11 के अपडेट, क्या कहा है Realme के ऑफिशियल कस्टमर केयर सर्विस ने।
तो दोस्तों बात करते हैं
realme 6 Pro की सबसे पहले तो realme 6 Pro में दिसंबर महीने में Android 11 के अर्ली एक्सेस फॉर्म को ओपन किया गया था 100 यूजर्स के लिए। उसके बाद जनवरी लास्ट में अर्ली एक्सेस फॉर्म ही ओपन की गई थी। बहुत यूजर्स को लगा कि ये ओपन बीटा है, लेकिन यहाँ पर ये अर्ली एक्सेस फॉर्म थी।
तो दोस्तों आपको अगर
पता नहीं है कि अर्ली एक्सेस और ओपन बीटा होता क्या है, तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि कुछ लिमिटेड यूजर्स के लिए अर्ली एक्सेस फॉर्म दिए जाते हैं शुरू शुरू में, उसके बाद फिर से अर्ली एक्सेस फॉर्म उससे ज़्यादा यूजर्स के लिए दिए जाते हैं और उसके बाद जो है बड़े पैमाने पर ओपन बीटा एप्लीकेशन दी जाती है और आखिर में Android 11 के स्टेबल अपडेट दे दिए जाते हैं। तो अब तक Realme ने अपने Android 11 update को 4 से 5 बार टेस्ट कर लिया होता है, तो फाइनली स्टेबल अपडेट दी जाती है। तो अब तक जो है realme 6 Pro और 7 Pro के लिए 2 बार टेस्ट किया जा चुका है, तीसरी बार ओपन बीटा एप्लीकेशन आनी बाकी है। और ओपन बीटा एप्लीकेशन कब आएगी कि हम आपको बता दें, तो ओपन बीटा एप्लीकेशन के लिए Realme के ऑफिशियली की अगर हम यहाँ पे माने तो Realme ने ऑफिशियली कहा है कि वो फरवरी महीने में रिलीज़ की जाएगी। हालांकि किसी भी महीने के लास्ट में ही अपडेट दी जाती है, तो बड़ी चांसेस हैं कि ओपन बीटा एप्लीकेशन आपको फरवरी के लास्ट तक देखने को मिलेगी। हालांकि बीच में भी आ सकते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा और टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो जाइएगा ताकि जैसे ही अपडेट आती है हम आपको सूचित कर पाए। अब दोस्तों थोड़ा सा बात कर लेते हैं, कुछ यूजर्स के मन में ये भी बात होता है कि अगर हमने ओपन बीटा या फिर अर्ली एक्सेस अपडेट कर लिया है तो हमको स्टेबल अपडेट मिलेगी कि नहीं। तो दोस्तों जिन यूजर्स को अर्ली एक्सेस या फिर ओपन बीटा एप्लीकेशन मिलती है ना, उनको धीरे धीरे छोटा छोटा अपडेट्स देके उनको भी स्टेबल कर दिया जाता है, इसलिए आपको स्टेबल अपडेट की ज़रूरत ही नहीं होती है। और यही कारण है कि आपको अलग से स्टेबल अपडेट नहीं मिलेगी, चूँकि उस स्टेबल अपडेट का जो है कोई मतलब नहीं रह जाएगा। चूँकि आपके पहले से जो बीटा एप्लीकेशन आपने बीटा अपडेट लिया हुआ था उसको तो अभी तक स्टेबल कर चुकी है Realme, आपको रेगुलर अपडेट देके, तो आपको स्टेबल अपडेट की क्या ज़रूरत है। उसके बाद स्टेबल अपडेट के बाद जो भी अपडेट्स आएंगी वो सारे यूजर्स को एक ही साथ मिलेंगे, चाहे वो पहले से बीटा यूजर्स क्यों ना हो, अर्ली एक्सेस के यूजर क्यों ना हो, या फिर स्टेबल के यूजर क्यों ना हो, सबको एक ही साथ अपडेट मिलेगी स्टेबल अपडेट आने के बाद। अब बात करते हैं दोस्तों realme 7 Pro users की। तो realme 7 Pro users के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है, दो बार अर्ली एक्सेस फॉर्म मिल चुके हैं, अब ओपन बीटा एप्लीकेशन की बारी है जो कि फरवरी महीने में मिलने वाली है। फरवरी महीने में लास्ट में मिलने के चांसेस हैं, लेकिन कभी भी आ सकते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही ओपन बीटा एप्लीकेशन आएगी आपको सूचित कर दिया जाएगा। और दोस्तों बीटा एप्लीकेशन के लिए आप आराम से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी परेशानी आपको कोई भी बड़े बग्स देखने को नहीं मिलेंगे, इसलिए इसमें सोचना नहीं है कि अपडेट करें ना करें कोई प्रॉब्लम होगी या फिर नहीं। आसानी से आप अप्लाई करिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पर हम आपको चलते चलते एक और बात बता दें कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। और टेलीग्राम चैनल से तो आप जुड़ ही जाइए, चूँकि वहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पर अपडेट की जाती है। हालांकि चैनल पर भी मैं वही चीज़ें पोस्ट करता हूँ, लेकिन छोटी मोटी चीज़ें भी आप वहाँ पर आसानी से पूछ सकते हैं और इंस्टेंट जो है उसका रिप्लाई पा सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.